हेलो दोस्तों, मैं बीरू कुमार बीरू कुमार गुरु MATHEMATICS में आप लोगों का स्वागत है। चलिए आज हम लोग देखते हैं CTET-Privious years questions जो 21 आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जो हुआ था 21/1/2022 को जो पेपर हुआ था उसका हम सॉल्यूशन लेकर के आए हैं सीडीपी का, बाल विकास का। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने। फर्स्ट क्वेश्चन है, बाल विकास के सिद्धांत के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? कह रहा है कि बालक का जो विकास होता है उसमें कौन सा कथन सही दिया हुआ है, ऐसा कौन सा बात कहा गया है बालक के बारे में जो सही है, वही ऑप्शन हमको क्लिक करना है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन है, विकास शरीर के केंद्रीय भाग से बाहरी भाग की तरफ जाती है। हम पहले ही आप लोगों को बताए हैं, विकास जो है केंद्र से बाहर की ओर जाएगा तो वो हो जाएगा सफल आपको प्रोक्सिमल डेवलपमेंट, और सर से जो पैर की तरफ विकास जाएगा वो हो जाएगा सेफेलोकॉडल। सी और पी हम बताए थे, सी और पी बताए थे। अगर केंद्र से जाएगा बाहरी की ओर तो पी हो जाएगा, और अगर सर से जाएगा पैर के तरफ तो सी हो जाएगा। तो इस तरह मेरा एक नंबर ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, बच्चे में भाषा विकास किससे प्रभावित होती है? हम बोले थे कि बच्चा का जो विकास होता है, किसी का जो विकास होता है वो आनुवंशिकता और वातावरण दोनों पर निर्भर है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक नंबर में कि केवल आनुवंशिकता पर गलत है, केवल पर्यावरण पर यह भी गलत है। देखिए आनुवंशिकता एवं पर्यावरण दोनों पर डिपेंड रहता है, आनुवंशिकता एवं पर्यावरण दोनों पर डिपेंड रहता है। तो मेरा तीन नंबर ऑप्शन दो का सही हो गया। चार नंबर में देखिए क्या कह रहा है, न आनुवंशिकता से न पर्यावरण से, माने किसी से नहीं प्रभावित होता है तो प्रभावित होता है किससे। तो इस तरह मेरा तीन नंबर ऑप्शन सही है, वही आंसर पूछ रहा था। चलिए अगला तीन नंबर क्वेश्चन है कि एक प्रगतिशील कक्षा, हम आप लोगों को पहले ही बता दें कि प्रगतिशील कक्षा वह कक्षा होता है जिसके अंतर्गत बच्चे को ध्यान में रखते हुए शिक्षा दिया जाता है, बच्चे को इंटरेस्ट में का ध्यान रखते हैं, रुचि का ध्यान रखते हैं, बच्चे की सभी आवश्यकता को पूरी किया जाता है, उसी को हम बोलेंगे प्रगतिशील कक्षा। प्रगतिशील कक्षा समावेशी कक्षा एक अच्छा कक्षा माना जाता है, उसमें सभी प्रकार के बच्चों को लेकर के चलता है। तो देखिए कौन सा ऑप्शन इसमें सही है, कौन सा प्रगतिशील कक्षा के बारे में सही कहा गया है। केवल मुख्य, देखिए सबसे पहले हम तो केवल वाला को हटा देते हैं, एक नंबर मेरा ऑप्शन गया। दो नंबर में है कि अधिगम कर्ता की व्यक्तिगत भिन्नता का सम्मान बिल्कुल सही। देखिए दो तीन का दो नंबर ऑप्शन कर रहा है कि अलग अलग सोच के जो बच्चा होते हैं, अलग अलग प्रकार के जो बच्चा होते हैं, सभी को लेकर के हमको चलना है, तभी प्रगतिशील कक्षा कहलाएगा, अच्छा कक्षा कहलाएगा। तो इस तरह मेरा दो नंबर ऑप्शन सही हो गया, तीन का दो नंबर। चलिए आगे चलते हैं। चार नंबर ऑप्शन, चार नंबर क्वेश्चन कर रहा है लॉरेंस कोहलबर्ग से देखिए पूछा है। लॉरेंस कोहलबर्ग, लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के संदर्भ, सिद्धांत के अनुसार सजा टालने के लिए नियम का पालन करना किस चरण को दर्शाता है? हम पहले ही बताए कि लॉरेंस कोहलबर्ग जो है लेवल बोले थे तीन और स्टेज बोले थे छः। उसमें से पहला स्टेज जो था दंड और आज्ञा पालन का था। तो दंड देखिए क्या था, पूर्व परंपरागत, परंपरागत, उत्तर परंपरागत होता है। तो पहला में आता है आपको पूर्व परंपरागत, एक नंबर मेरा ऑप्शन सही हो गया इसमें चार का। पाँच नंबर का देखिए कह रहा है कि अधिगम प्रक्रिया को सुसाध करने के लिए एक अध्यापिका को ऐसे तरीके इस्तेमाल करने चाहिए। कह रहा है कि आप जब आप जो यदि टीचर है, बच्चा को जो पढ़ा रहे हैं, तो बच्चा को किस तरीका से आप सुविधा प्रदान करिएगा जिससे उसको कोई काम और आसानी से हो जाए। तो वही ऑप्शन चुनना है कि कैसा सुविधा प्रदान करिएगा जिससे बच्चा को दिक्कत महसूस न हो, यदि दिक्कत भी हो तो आपके हेल्प से उसको सुविधा मिल जाए। तो एक नंबर का रहा है जिसमें संकल्पों का प्रगतिकरण जटिलता से, जटिलता एक के बार आप जटिल नहीं, भारी काम एक के बार नहीं दीजिएगा किसी को, एक नंबर गलत है। जो अपसारी चिंतन को प्राथमिकता दे, भाई इतना छोटा बच्चा है और उसको आप जो है अपसारी चिंतन दिलाइएगा, बड़ा बड़ा सोच कहिएगा तो वो भी गलत है। तीन, जो विभिन्न संकल्पों के बीच संबंध खोजने को महत्व दे, इसका कहने का मतलब हुआ तीन नंबर का, जो अनेक अनेक तरीका के उदाहरण ले और उसके बीच में क्या समानता है, क्या गुण है, क्या अवगुण है, वो खोजने में उसको मदद दे और उस वैसे आप सुविधा प्रदान करिए। तो तीन नंबर मेरा ऑप्शन देखिए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, छह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ले वाइगोत्स्की का सिद्धांत मुख्यतः व्याख्या करता है। ले वाइगोत्स्की का सिद्धांत मुख्यतः व्याख्या करता है, क्या चीज़ का व्याख्या करता है ले वाइगोत्स्की का सिद्धांत? हम पहले ही बताए आपको कि ले वाइगोत्स्की जो है आपको लैंग्वेज, समाज और कल्चर पर विशेष ध्यान दिया है, भाषा पर, समाज पर और कल्चर माने संस्कृति पर विशेष ध्यान दिया है। देखिए दो नंबर ऑप्शन कितना मेरा सही ऑप्शन है, संज्ञानात्मक विकास में सांस्कृतिक उपकरणों के योगदान को वाइगोत्स्की साहब महत्व दिया है, संस्कृति पर विशेष ध्यान दिए है वाइगोत्स्की साहब। इस तरह दो नंबर मेरा सही है। सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि क्रिकेट पर वार्तालाप के दौरान एक अध्यापक अधिकांशतः लड़कों को सवाल पूछ रहा है और लड़कियों को नहीं। देखिए ये क्या कह रहा है, लड़का का ज़्यादा वैल्यू दे रहा है और लड़की का कम वैल्यू दे रहा है, लड़की से सवाल ही नहीं पूछ रहा है। तो टीचर क्या कर रहा है, एक तरह से पक्षपात कर रहा है, लड़का और लड़की में भेदभाव कर रहा है, माने पक्षपात कर रहा है। तो दो नंबर मेरा ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आगे देख रहे हैं आठ नंबर, बाल केंद्रित कक्षा में एक अध्यापिका किसको महत्व देती है? कह रहा है यदि बाल केंद्रित, बालक को ध्यान में रखते हुए, बाल केंद्रित का मतलब होता है बालक को ध्यान में रखते हुए आप शिक्षा देने का काम करिए, तो आप किस चीज पर महत्व दीजिएगा? कह रहा है निरंतर बस परीक्षा पर नहीं, गलत है। ज्ञान की सक्रिय संरचना प्रक्रिया को, देखिए ज्ञान के सक्रिय संरचना प्रक्रिया को, ज्ञान को कहिएगा आप सक्रिय रूप से, माने विस्तृत रूप से उसको ग्रहण करने के लिए जो आप पढ़ा रहे हैं वो बच्चे को दिखाइए, उसका मॉडल दिखाइए, उससे क्या होगा, बच्चे देख करके ज़्यादा सीखते हैं, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इंद्रियाँ काम करती है, ज़्यादा से ज़्यादा इंद्रिय काम करते वैसी शिक्षा देने से बच्चे को बहुत सारा लाभ होता है। आप लोग देखते रहते हैं कि फिल्म जब कोई बच्चा देखता है तो सुनता है और देखता है तो उसको कितना याद रहता है, कभी नहीं भूलता है। तो इस तरह मेरा इसका आंसर जो है दो नंबर सही हो गया, इसका आंसर दो नंबर सही है। चलिए अगला नौ नंबर देखते हैं। नौ नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के समाजीकरण का प्राथमिक कारण। आप लोग देखते हैं कि प्राथमिक कारण हम पहले ही बताए थे कि जहाँ पर स्कूल लगा रहेगा, विद्यालय लगा रहेगा, वो द्वितीय कारक हो जाएगा, और जहाँ पे परिवार रहेगा वो प्राथमिक कारक रहेगा। तो देखिए दो नंबर ऑप्शन मेरा झलक रहा है कि निकटस्थ परिवार, माने नज़दीक के परिवार जो है आपको प्राथमिक कारक हो गया। देखिए पुस्तकें भाई दूर की बात है, माता पिता कार्य स्थल, कार्य स्थल जहाँ कार्य करते दूर की बात है, अस्पताल के कर्मचारी, कर्मचारी भी दूर की बात है, तो दो नंबर मेरा सही है। देखिए दस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा उम्र समूह जीन प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। आप लोगों को पहले बताए थे कि एक होता है संवेदी जिसे हम इंद्रिय गामक कहते हैं, एक होता है पूर्व संक्रियात्मक, एक होता है मूर्त, एक होता है अमूर्त।
तो आप लोगों को यह जानकारी होना चाहिए कि मूर्त का जो एज होता है सात से ग्यारह साल एज होता है। इस तरह मेरा तीन नंबर ऑप्शन सही है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आप एक अध्यापक है जो विश्वास करता है कि बच्चे विभिन्न गतियों और अलग-अलग तरीकों से सीखते हैं। आप अपनी कक्षा में ऐसी आकलन योजना करेंगे जो कह रहा है कि आप जो यदि अध्यापक हैं और आपके कक्षा में जो बच्चे पढ़ने के लिए आए हैं वो तो सब एक समान तो होता नहीं है, सब अलग-अलग तरीके से सीखते हैं। तो आप जो उस बच्चा का टेस्ट लीजिएगा चाहे आकलन करिएगा तो किस तरीका से करिएगा। देखिए एक नंबर ऑप्शन कर रहा है सभी विद्यार्थियों के लिए समान हो, सबको एक तरीका से आप आकलन नहीं करिएगा, क्योंकि किसी का को मैथ आता है तो किसी को इंग्लिश आता है, किसी को हिंदी आता है, कोई क्रिकेट खेलता है, कोई फुटबॉल खेलता है, तो सबको आप एक तरीका एक ही तरीका से परीक्षा नहीं लीजिएगा, एक ही तरीका से आकलन नहीं करिएगा। एक नंबर गलत है, केवल वाला गलत ही मारिए। बच्चे के सीखने के तरीके से संबंधित ना हो, भाई बच्चे के सीखने से तरीके से संबंधित नहीं हो तो क्या जानवर के सीखने से तरीके से संबंधित होना चाहिए? तीन नंबर भी गलत है। आकलन के अलग-अलग तरीके पर आधारित हो, आप सभी प्रकार के आकलन करिएगा तभी अच्छा आकलन माना जाएगा, तभी सभी पक्षों का आकलन होगा। तो चार नंबर मेरा सही ऑप्शन है। आप लोग देखिए हम बता दे रहे हैं आपको, आप लोग हम जो बोल रहे हैं उस बात पर ध्यान दीजिए, आंसर पर मत ध्यान दीजिए। कैसे ऑप्शन को हटाया जाता है वो सोच, वो चीज़ सीखिए, कैसे आंसर लाया जाता है वो नहीं सीखिए। आंसर तो ला देंगे डायरेक्ट, लेकिन कैसे ऑप्शन को छांट रहे हैं उस बात पर ध्यान दीजिए। ले वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सी अध्यापन अधिगम प्रक्रिया को फार प्रदान करने, हम पहले ही बताते थे, देखिए ये बात को पकड़िए, फार है यहाँ पे, फार। आप लोगों को बता दें कि फार वाले बात जो है, फार वाले बात जो है क्या करता था, सहारा देने का काम करता था। फार से पकड़िए, इस वर्ड को क्लिक कीजिए। इस तरह मेरा जो है तीन नंबर ऑप्शन सही है। आप बच्चा जो कहीं पर अटक जा रहा है, जैसे आप जो छोटे रहते हैं साइकिल सीखते रहते हैं, तो आपको से जो ज़्यादा ज्ञानी आदमी होते हैं वही हमेशा आपको हेल्प करने का काम करता है। और ये जो हेल्प है टेम्प्रोरी होता है, आपको सब दिन के लिए साइकिल पीछे से नहीं पकड़ेगा। आप जहाँ पे अटकिएगा शुरू में वहीं पे पकड़ा जाएगा। और यह हेल्प जो है शुरू में दिया जाता है, लास्ट में नहीं दिया जाता है। तो इस तरह मेरा तीन नंबर ऑप्शन सही हुआ बारह का।
देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से बुद्धिमत्ता के बारे में कौन सा कथन सही है। बुद्धिमत्ता के बारे में पूछ रहा है, तो आप लोग जानते हैं कि बहुबुद्धि का सिद्धांत जो है हार्वर्ड गार्डनर साहब दिए हैं। बहुबुद्धि का सिद्धांत उसने शुरू में सात प्रकार के बुद्धि बताए थे, लेकिन हम लोग आठ प्रकार के बुद्धि लेकर के चलते हैं, क्योंकि अभी तक जिंदे हैं तो अभी तक सर्च कर ही रहे हैं, तो हम लोग बुद्धि के आठ प्रकार लेते हैं। तो देखिए इसमें चार नंबर ऑप्शन कह रहा है बुद्धिमत्ता विद्यालय में बेहतर प्रदर्शन करने की योग्यता से अधिक है, माने जितना हम प्रदर्शन कर रहे हैं उससे भी ऊपर लेवल की बुद्धिमत्ता है उसके अंदर में। तो चार नंबर मेरा ऑप्शन सही हो गया। चौदह नंबर देखिए क्या कह रहा है कि एक घोड़े को देखकर एक तीन वर्षीय बालिका चकित होकर बोली, वाह इतना बड़ा कुत्ता। देखिए घोड़े को देखा तो एक बालिका बोली कि इतना बड़ा कुत्ता होता है, क्योंकि कुत्ते को भी चार पैर और घोड़े को भी चार पैर है। अब देखिए जीन प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बालिका की यह प्रक्रिया निम्न में से किस, किसका उदाहरण है? भाई आप लोग को पहले ही बताए हम कि समावेशन क्या होता है, समावेशन या आत्मसातकरण, अनुकूलन का भाग है ये सब। भाई पहले कुत्ता देखे तो बच्चा को इतना ज्ञान नहीं है कि हम अंतर किस प्रकार करें इसमें, इसलिए घोड़ा को भी कुत्ता कह दिया। तो ये आ जाता है आपको आत्मसातकरण के अंतर्गत आएगा। एक नंबर ऑप्शन सही है। अब देखिए भाषा एवं विचार पर, विचार पर लेव वाइगोत्स्की क्या सुझाते हैं? भाषा संज्ञानात्मक विकास को निर्देशित करती है। संज्ञानात्मक विकास भाषा को निर्देशित करती है। इधर सुनिए, लेव वाइगोत्स्की पूछा है तो हम पहले ही बोले थे कि पहले भाषा आता है उसके बाद सोच आता है। तो इस तरह मेरा एक नंबर ऑप्शन सही है कि भाषा जो है संज्ञानात्मक विकास माने दिमाग को चलाने का काम करता है। तो एक नंबर ऑप्शन मेरा सही है। सोलह नंबर देखिए, सोलह नंबर कह रहा है कि बच्चे में सृजनात्मकता को किस प्रकार सुसाध किया जा सकता है। कह रहा है बच्चा जो सोचने में अच्छा है, कोई चीज़ नया चीज़ क्रिएट करता है, तो उसको आप किस तरह और अच्छा कर सकते हैं, किस तरह और उसको सुविधा प्रदान कर सकते हैं। देखिए एक नंबर कह रहा है अन्वेषण को प्रोत्साहित करके। भाई बिल्कुल सही है, बच्चा जो खोज रहा है उसको आप महत्व दीजिए और उसको और जो है चावसी दीजिए, जिससे कि बच्चा का मनोबल ऊपर रहे, अभिप्रेरित रहे और अच्छे तरीका से अपने काम कर सके, आगे बढ़ाने का कोशिश कर सके। तो एक नंबर मेरा ऑप्शन सही है। देखिए दूसरा ऑप्शन चेक कर रहे हैं, अध्यापक केंद्रित। हम कभी नहीं बोले हैं यदि शिक्षा देने का काम करिए तो बच्चे को बीच में रखिए, अध्यापक को नहीं। लगातार अभ्यास, भाई बार बार अभ्यास कराने से क्या होता है, केवल गलत हो गया। तो एक नंबर मेरा ऑप्शन सही है। सत्रह नंबर का देखिए, सत्रह नंबर क्या कह रहा है कि गुणज वैकल्प। अरे भाई किसी को गुणा करने में दिक्कत आ रहा है तो गुणा हम किस विषय में करते हैं, जोड़ घटाव गुणा भाग किसमें, गणित में। तो गणित संबंधी उसको कठिनाई हो रही है, गणित में कैलकुलेशन करने में उसको दिक्कत आ रही है, कैलकुलिया डिसकैलकुलिया है उसको। तो चार नंबर मेरा ऑप्शन सही है। इस तरह पकड़िए क्वेश्चन को, हम जितना पढ़ा है उसी से क्वेश्चन आ रहा है। देखिए कौन सा नंबर का क्वेश्चन है, अठारह नंबर क्वेश्चन। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत निजी विद्यालय में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के विद्यार्थियों के दाखिले हेतु सीटों के आरक्षण का प्रावधान है। इस छात्रों के सफल समावेशन हेतु एक अध्यापक को किस तरह के शिक्षा शास्त्र का इस्तेमाल करना चाहिए। कह रहा है शिक्षा का अधिकार आरटी जो है 2009 के अंतर्गत निजी विद्यालय में आर्थिक रूप से जो कमजोर बच्चा दाखिल लेता है, आता है, उसको आरक्षण का प्रावधान दिया गया है। तो वो जो अच्छा बन सके, आगे जा कर के अच्छा समावेशन कर सके हेतु अच्छा बन जाए बच्चा, उसके लिए आप जो एक अध्यापक है तो आप उसके साथ कैसा व्यवहार करिएगा, आपके मन में कैसा होना चाहिए। देखिए एक नंबर का आता है भेद भावनात्मक, भेदभाव नहीं करिएगा भाई, अलगा अलग उसको नहीं करिएगा, समान सबको समान तो नहीं, सब साम्यता भाई उसके अंदर में जितना ही काम करने की क्षमता है, जिस लेवल के है उसी अनुसार वो काम करेगा ना, तो उसको ध्यान में रखते हुए तब समावेशन कीजिए, तब शिक्षा देने का काम कीजिए। तो इस तरह मेरा जो है तीन नंबर ऑप्शन सही है। उसके सामर्थ्य पर, साम्यता माने होता है सामर्थ्य पर जोर दीजिए, उसको जितना पावर है उसी अनुसार वो काम करेगा। आप दस साल का बच्चा पचास के जी वजन नहीं उठा पाएगा। अब देखिए उन्नीस नंबर क्या कह रहा है, उन्नीस का रहा है एक समावेशी कक्षा में सूचना को किस तरह से प्रस्तुत करना चाहिए। कह रहा है कि सभी को मिला करके, सभी प्रकार के बच्चों को मिला करके जो आप शिक्षा देने का काम करते हैं एक साथ, तो उसमें सूचना किस तरह आप प्रस्तुत करिएगा, किस तरह शिक्षा देने का काम करिएगा। तो कहता है केबल को हटा दीजिए, फिर दूसरा केबल हटा दीजिए, तीसरा केबल, माने बहुल रूप, हम बहुत तरीके से उसके सामने बहुत तरह से उदाहरण पेश करेंगे, जिससे यदि एक उदाहरण बच्चों को समझ में नहीं आएगा तो अगला उदाहरण समझ में आ जाएगा। उसी को कहते हैं बहुल रूप में, माने बहुत सारे रूप में आप उसको शिक्षा देने का काम करिए, प्रस्तुत कीजिए उसके सामने उदाहरण, जिससे बच्चा आसानी से सीख सके। उन्नीस का चार हो गया। चलिए बीस का, बीस का रहा है शिक्षा की समकालीन नीतियों के अनुसार, कहता है शिक्षा की समकालीन नीतियों के अनुसार दिव्यांग बच्चों की शिक्षा के लिए कौन सा मॉडल सुझाया गया। कह रहा है कि शिक्षा का जो अभी समकालीन माने अभी जो प्रोसेस चल रहा है, अभी जो नियम चल रहा है, अभी जो नियमावली चल रहा है, उसके अनुसार दिव्यांग बच्चा जो, जो कोई कान से होता है, कोई पैर से होता है, कोई आँख से होता है लंगड़ा दिव्यांग बच्चों की शिक्षा के लिए कौन सा मॉडल, कौन सा मॉडल आप प्रस्तुत करिएगा, कौन सा शिक्षा पद्धति आप अपनाइएगा। चलिए देखते हैं ऑप्शन। केवल हटा दीजिए तो आप सभी को ले करके चलिएगा, एक समावेशी शिक्षा देने का काम करिएगा, जिससे बच्चा को कभी नहीं महसूस हो कि हम दिव्यांग हैं। सभी को एक साथ लेकर के शिक्षा देने का काम करिएगा। तो दो नंबर मेरा सही है। चलिए इक्कीस नंबर, इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अधिगम प्रक्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। कह रहा है कि अधिगम, अधिगम देखिए, अधिगम एक जटिल प्रक्रिया होता है जिसमें हमारी भागीदारी की बहुत महत्व होता है। यदि हम सीखने का काम नहीं करेंगे तो हम कुछ भी नहीं सीख पाएँगे, इसलिए अधिगम एफर्ट लगा करके सीखा जाता है। तो कह रहा है कौन सा कथन गलत कह रहा है इसमें। देखिए अधिगम एक निरंतर प्रक्रिया है, सही बात है, हम सीखने का काम सभी दिन करते हैं तो एक नंबर सही है, लेकिन गलत हमको चुनने के लिए कह रहा है। अधिगम प्रक्रिया में त्रुटि और गलतियां अप्रासंगिक है। कह रहा है कि हम जो सीख रहे हैं, अप्रासंगिक का अर्थ समझिए यहाँ पे कह रहा है कि हम जो सीख रहे हैं वो हमेशा गलती होते ही रहेगा, उसको हम सुधार नहीं कर सकते। भाई एक ऐसा बात है, हम जो गलती करते हैं क्या उन्हें सुधरता है? सुधरता है, लेकिन यहाँ कह रहा है नहीं सुधरता है, इसको आप सुधार नहीं सकते हैं। तो दो नंबर मेरा गलत है और गलत ही चुनने के लिए कहता था, तो इस तरह मेरा दो नंबर ऑप्शन सही हो गया।
चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बच्चे को बारंबार यह बोलने से कि वह अधिगम के लिए योग्य नहीं है, किस संभावना को बढ़ावा देता है? भाई देखिए, आप जो पढ़ा रहे हैं किसी को और उसको बार बार डांटिएगा, फटकारिएगा, तुम पढ़ने वाले नहीं हो, तुम फेल कर जाओगे, इससे क्या होगा? बच्चे पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जिससे बच्चा क्या होगा, सब बच्चे को मन नहीं लगेगा पढ़ने में, आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा, बच्चा विद्यालय छोड़ देगा। तो ऐसा क्या होगा आपके ऐसा कहने से? तो बच्चे अधिगम के प्रति अनुतत्प्रेरित, माने प्रेरित नहीं बोला, अनुतत्प्रेरित माने निगेटिव वर्ड हो गया, निष्प्रेरित माने प्रेरित नहीं, निष्प्रेरित माने नकारात्मक प्रभाव उसके अंदर पड़ जाएगा। तो इस तरह मेरा एक नंबर ऑप्शन ही सही है। चलिए तेईस नंबर कह रहा है कि समस्या समाधान कौशल को किस प्रकार बढ़ाया जा सकता है। कह रहा है कि यदि बच्चा को समस्या समाधान लायक बनाना है तो आप उसके लेवल को, समस्या समाधान करने का जो तरीका है, उसका जो लेवल है, आप उसको किस तरह आगे बढ़ाने का काम करिएगा जिससे बच्चा आसानी से किसी समस्या का सॉल्यूशन कर दे, किसी सवाल को आसानी से बना दे। तो एक नंबर का रहा है उपकरणों सामग्रियों के परंपरागत इस्तेमाल पर ध्यान देकर, परंपरागत इस्तेमाल पर ध्यान देकर। दूसरा कह रहा है समस्याओं को मानक प्रारूप में प्रस्तुत करके। और देखिए तीन कर रहा है समस्याओं के वैकल्पिक तरीकों को मानकर। भाई समस्या को एक तरीका से दूसरे तरीका से भी तो सोल्व किया जा सकता है, तो आप सभी विकल्प जो है उसको भाई उसको महत्व दे करके आप उसके कौशल को बढ़ाने का काम कर सकते हैं। आप किसी तरीके से सॉल्व किया, यदि बच्चा कोई दूसरा तरीका से सॉल्व कर देता है तो उसके बातों को भी आप मानता दीजिए, जिससे बच्चे के अंदर पॉजिटिव क्रिएटिविटी हो और समस्या को आसानी से सॉल्यूशन कर सके। तो इस तरह मेरा तीन नंबर ऑप्शन सही है। चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अधिगम कक्षाओं में संकल्प अध्यापन हेतु विषय वस्तु को प्रस्तुत करने का कौन सा क्रम सर्वाधिक उपयुक्त है। कह रहा है कि आप जो पढ़ाने का काम कर रहे हैं, आप जो सिखाने का काम कर रहे हैं, उसमें आप किसी पाठ को किस तरह प्रस्तुत करिएगा जिससे कि एक क्रम का पालन करेगा और बच्चा को अच्छा से सीखने में मदद करेगा। तो क्या करिएगा, तो देखिए चार नंबर ऑप्शन का रहा है, पहले मूर्त चीज उसको दिखाइएगा। मूर्त क्या होता है, जो चीज सामने है हम देख रहे हैं उसको, सकारात्मक चीज जो हम देख रहे हैं सामने वो मूर्त होता है। उसको पहले मूर्त सामग्री दिखाइएगा, फिर चित्र बना करके दिखाइएगा, फिर उसको संकेत माने इशारा करिएगा। इस तरह मेरा चार नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें, तो बच्चा आसानी से सीख पाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बच्चों के अधिगम पर कक्षा के वातावरण का काफी प्रभाव पड़ता है। बिल्कुल सही कह रहा है, प्रभाव पड़ता है। परवीन परवीनति अभिमुखी अधिगम संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए कक्षा का वातावरण किस तरह का होना चाहिए। कहता है कि यदि आप बच्चे को अच्छी तरीका से शिक्षा दीजिएगा, वहाँ का वातावरण जो अच्छा रहेगा, तो उसके संस्कृति माने उसके लक्ष्य जो होता है, जहाँ उसको पहुँचना रहता है, जब वो सीखना चाहता है, उसमें वातावरण किस तरह का होना चाहिए, आप वहाँ पर किस तरह का माहौल प्रदान करिएगा बच्चा को। तो भाई कक्षा में जो है आप सकारात्मक माहौल प्रयोग करिएगा और सहयोग, एक दूसरे को सहयोग करिएगा तो आसानी से बच्चा सीख पाएगा। तो चार नंबर ऑप्शन सही है मेरा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, कह रहा है अधिगम के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। सही कह रहा है कि सीखने में कौन सा सही बात कहा गया है। तो परीक्षा ही अधिगम, परीक्षा क्या, परीक्षा ही लेना काम है मेरा क्या। दूसरा कह रहा है अधिगम एक निष्क्रिय, निष्क्रिय नहीं सक्रिय है, दो गलत। तीन कह रहा है भावों का अधिगम प्रक्रिया पर कोई प्रभाव नहीं। कैसे प्रभाव नहीं पड़ता है? यदि आपका मन शांत रहेगा, यदि आप सीखने के लिए तत्परता रहिएगा तो कोई चीज़ आसानी से सीख लीजिएगा। चौथा देखिए, अधिगम एक जटिल प्रक्रिया, हम पहले ही बोले थे अधिगम एक जटिल प्रक्रिया है और उसमें आपकी सक्रिय भागीदारी महत्वपूर्ण होती है। तो मेरा चार नंबर ऑप्शन सही है। सत्ताईस का देखिए, कह रहा है अधिगम का सामाजिक संरचनात्मक विचार कोमा अधिगम प्रक्रिया में डैश की महत्ता पर जोर देता है। कहता है सीखने में जो एक समाज का जो सीखने में जो समाज का भागीदारी होता है, समाज का जो कर्तव्य होता है, समाज का जो रोल होता है, अधिगम प्रक्रिया में डैश के महानता पर जोर देता है। और किस पर जोर देता है? तो देखिए पारस्परिक क्रिया, माने आप समाज में जो है क्रिया करके सीखने का काम करते हैं। इस तरह एक नंबर मेरा सही है। आप समाज में जाते हैं, वहाँ पे रहते हैं, लोग से बात करते हैं, क्रिया करते हैं, तभी आप सीखते हैं। तो एक नंबर मेरा ऑप्शन सही है।
अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सा युग्म घटक और अभिप्रेरणा स्रोत का सही रूप से मिला हुआ है? सही रूप से मिला हुआ है। तो आत्म परितोषण बाह्य अभिप्रेरणा माने जो आपका अंदर चल रहा है वो कैसे बाहर हो जाएगा जी? देखिए जिज्ञासा, आपके अंदर में जिज्ञासा कुछ पाने के लिए है, कुछ करने के लिए है, किसी को पाने की इच्छा है आपको, तो आंतरिक अभिप्रेरणा है। देखिए बिल्कुल सही कह रहा है, अंदर की बात है ये। नगद पुरस्कार, आपको जो कोई पुरस्कार देता है वो बाहरी अभिप्रेरणा, आप पुरस्कार पाने के लिए कुछ कर रहे हैं। रुचि, रुचि आपको जो इंटरेस्ट है वो भी आंतरिक रहना चाहिए, लेकिन ये कह रहा है बाहरी, तो चार नंबर में भी मेरा गलत हो गया। कह रहा था कौन बाहरी है कौन आंतरिक है। उनतीस नंबर है, देखिए कह रहा है विद्यार्थी के संकल्पनात्मक समझ को सुसाध्य करने हेतु एक अध्यापिका को छात्रों को, देखिए कह रहा है कि विद्यार्थियों में संकल्पनात्मक समझ, माने संकल्पनात्मक समझ का मतलब होता है कुछ सोचने में बेहतर करना, बेहतर बनाना, सोचने के लायक बनाना उसको। तो एक अध्यापक है तो उसको किस तरह सुविधा दीजिएगा जो और अच्छी तरीका से सोच सके बच्चा। तो छात्रों को केवल याद करवाइएगा, गलत है, एक नंबर। संकल्पों के वार्तालाप उदाहरण और गाय उदाहरण को सम्मिलित नहीं करिएगा, करिएगा तब न सीखिएगा। तीन, दो नंबर गलत हो गया, कह रहा है नहीं करेंगे। तीन नंबर कह रहा है जो प्रस्तुत किया गया और जो पहले से कह रहा है जो पहले आप जानते हैं और जो अभी दिया गया है आपको, उन दोनों के बीच संबंध स्थापित कर, कराइए बच्चों को, और उसको अवसर प्रदान कर करिए कि बच्चा जो है समस्या का समाधान करे, बच्चा जो कुछ सोचे। तो तीन नंबर मेरा ऑप्शन सही है। चलिए अगला तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन से कारक अधिगम को प्रभावित करते हैं। कह रहा है कि ऐसा कौन सा कारक है जो अभी अधिगम को प्रभावित करेगा। तो देखिए एक नंबर है कि अभिप्रेरणा, भाई आप जो कुछ करने के जोश में है, कुछ आप जो आपका मन है कि हम आईपीएस बने, आईएएस बने, हमको मैथ बनाना है, आज पढ़ना है, तो आंतरिक अभिप्रेरणा हो गया। अभिप्रेरणा आपको डालता है, आपके सीखने पर प्रभाव डालता है। आपको मन नहीं करेगा यदि सीखने का तो नहीं सीखिएगा आप। तो एक नंबर मेरा सही है।
दूसरा कर है सामाजिक संदर्भ। आप यदि अच्छा समाज में नहीं रहिएगा तो वो भी प्रभाव डालेगा आपको, जहाँ पे शोर गोल होता रहेगा, आपका मन शांत नहीं रहेगा, वहाँ पर आपके विकास को प्रभावित करेगा। तो दो नंबर भी मेरा सही। संवेग, आपके मन संतुलन में यदि नहीं रहेगा तो उसका भी प्रभाव देखने को मिलता है। तो तीन नंबर भी मेरा सही। शिक्षा शास्त्रीय उपागम, भाई आपको यदि अच्छा बुक नहीं मिलेगा, अच्छा टीचर आपको नहीं मिलेगा, अच्छा विद्यालय नहीं मिलेगा, आपको सुविधा यदि अच्छा नहीं मिलेगा तो आपको पढ़ने में कठिनाई होगा। तो इस तरह एक दो तीन चार मेरा टोटल सही है। तो देखिए जिस ऑप्शन में होगा वही ऑप्शन सही कहलाएगा। देखिए यहाँ पे चार नंबर ऑप्शन जो है एक दो तीन चार है, इस तरह मेरा ऑप्शन सही है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, धन्यवाद।